सुना है लोग उसे दश्ट भार के देखते हैं सो उसके शेहर में तुर्थिन ठैल के देखते हैं सुना है दिन में उसे चांद तकता रहता है सुना है शप में उसे चांद तकता रहता है सितारे बामि फलक से उतर के देखते हैं सुना है उसकी बातों से ठोल जड़ते हैं अगर ये बात है तो बात करके देखते हैं मैं बहुत थेराम के साथ इस वक्त मुल्दमिस हूँ देली से हमारे भी इस तश्रीफ फर्मा हुए है हजरत मौलाना मुफ्ती अकिल रह्मान साहिब हजरत तश्रीफ लाएं के बुराना मानों अगर तो मैं एक बात कहतूं मुझे तुम्हारी जरूरत है जिन्दगी के लिए अपनी जिन्दगी के लिए तो शायद हो लेकिन आज के इस त्रोग्राम के जिन्दगी के लिए जरूर है हजरत मौलाना मुफ्ती अकिल रह्मान साहिब लिए् Qई लाएं? लिए लाएंु लाएं लजिघ लएढ ठिन्सान मिन नुपा हम्द लाएं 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 हो और्योई के लिस एम से घ शेओ भुकिलि अलाइ, भुकिलि अलाज। छेकना ओर कर्किला जिर है तार सकत्ता ourself पिरने धिर सिर लैतो और उर stores لا कर पर्या नला मुर्चिज्य नहर झार क्रों एकिक Гरूत है वग्न कर नगता द 밝혔 एं यूर्य चर सूर मुल्या आर रखुगीना व color अुदलनाध भार पर फ्त हुआ हぉ हुए। ना पॉश्ल webinar लिजांता बवहा हुए। ना लिजा भी पाग्थान, भा में मुभ व्यार भयार रिजान, वान वeping उजान, विला, व को सिराज कम् उरा वास्ल्लाह तबारक वताणा अला आली वास्वाबी वास्वाबी वजुर्याती वबारक वसल्मत स्मीम क्थीर क्थीरा أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحق قدري سدق الله العلي العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وَجِعَلَ الزِّلَّةَ وَاسْتِغَارَ عَلَى مَنْ خَارَ فَأَبْرِ اَوْ كَمَا قَالَ النَّبِيُّ سَلَّ اللَّهُ تِعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ دروش شریف پڑھ لیجئے اللہ صلی اللہ محمد دنیا میں خدا کا آخری لے کر پیام آئے جھکانے آئے بندوں کی جبھی اللہ حقیدر پر سکھانے آدمی کو آدمی کا احترام آئے وہ جب آئے تو عظمت پڑھ گئی دنیا میں انسان کی وہ جب آئے تو بندوں کو فرشتوں کے سلام آئے وہیں بے شک بشر لیکن تشاہد میں ازانوں میں ہیں جہاں دیکھو خدا کے نام کے بعد ان کا نام آئے بروزِ حشر جب نفسہ نفسی کا سما ہوگا وہاں وہ کام آئیں گے جہاں کوئی نہ کام ہے खिलों ने तोड़ देता था में जब छोटा सा बच्चा था मेरे रोने पे मेरी माँ खिलों ने जोड़ देती थी सुना है मां से भी बढ़ करे तुझे उल तो मुझे को जोड़ दे या रब में खुद को तोड़ दे या रब हम खुद को तोड़ दे या रब सजरे महतरम इज़त और इहतराम के मुस्तहिफ अकाविर उलमा इक्राम बज़र्गो दोस्तों और जवान साथियों रब ने बड़ा फदल फर्माया के मुझे और आपको अपनी और अपने पार नवी की महबत पर इस मैदान में जमा किया काईनात का रब मेरे और आपके आने को बेटने को कहने सुनने को कुबल फर्मा ले हिदायत का मगफिरत का जरिया बना दे अल्ला ने दुनिया में इनसानों के आने के लिए जो सिल्सला काईब किया अल्ला ने इनसान को जरिया बनाया एक बाप और एक मा को अल्ला ने आसमान से नहीं टकाया ना इस जमीन से उगाया अल्ला ने जरिया बनाया बाप का और मा का अल्ला ने पुरान करीम में फर्माया यखरुजु विम्बैनि सुल्वि वत्तराइद अल्ला ने बाप के सुल्व से नुट्वा निकाला और मां के रहम में पहुचाया या एयुहन नास इनकुंतुं फी रईवि मिन अल्माद फैना खलकनाकु मिन तुराब थुम्म मिन नुट्वा थुम्म मिन अल्वा मेरे रवने फरमाया हमने बाप के सुल्व से नुट्वा निकाला मां के रहम में पहुचाया अल्ला ने उसे लोथला बनाया अल्ला ने उसमें हंटिया डाली अल्ला ने गोश चड़ाया अल्ला ने शक्लु सूरत बनाई मेरे रब ने फरमाया वल्लदी यसविरुकुं फिल अर्भाम कैफ यशा मेरे रब ने फरमाया या ऐयुहाल इनसान मा घर्रक बिरब्बिकल करीम अल्लदी खलकक फसवाका फादलत फिए यस सूरत मा शारकब अल्ला ने जिस सूरत में चाहा इनसान को अपने बन्दे को तर्कीब दिया और सुम्म सबीरा यसरा फिर रास्ते को आसान किया इनसान दुनिया में आया आने के बाद उसने अपनी निगाहों को खोल कर देखा कि रात की तनहाई में उसके रोने पर उसके बिलकने पर उसकी आवास पर अगर रातों को अपनी नीने कुरबान करने वाला कोई है तो उसकी मा की शकल में या उसके बाद की शकल में बच्चा बड़ा होता गया बच्चे ने अपनी निगाहों से देखा कि उसके खातिर रात दिन महनत करने वाली एक माँ और उसके खातिर दिन रात महनत करने वाला एक बाप ना उसने सर्दी को देखा ना उसने गर्मी को देखा ना उसने बारिश को देखा उलाद के लिए कमा कर लाया उसकी ख्वाइशों का ख्याल किया उसके आराम का ख्याल किया उसकी जरूरतों को पूरा किया अब जब बच्चा जवान हुआ बच्चा बड़ा हुआ तो मेरे रब ने अकलन मेरे रब ने उस बच्चे के दिल में ये बाट डाली तेरा बाप है तेरी माँ है तो ये एटो मेटिकली अपनी माँ का गदर्दान बना अपने बाप का गदर्दान बना अपनी माँ को इजद की निगा से देखा अपने बाप को गदर की निगा से देखा इससे आगे बढ़कर अगर कोई भाई दुनिया में मिला तो अपने मेरे बंदों से शिक्वा किया मेरे रबने फरमाया मेरे बंदों बनाया माबाप में नहीं हैं अल्ला ने माबाप को जरिया बनाया तो तु मा की खतर करने वाला बना अपने बाप का खतर दान बना लेकिन जिस रबने तुझे बनाया जिसने तुझे सांसे दी जिसने तुझे हसने का मौका दिया जिसने तुझे रुलाया जिसने तुझे जिसने तुझे जिन्दगिया दी जिसने तुझे आश औ इश्व इश्रत के सामान दिये उस रख को तुने भुला दिया उसकी गतर करने वाला ना बना मेरे रब ने पुरान करीम में फर्माया मेरे रबने फर्माया एए इंसान असाया प्राओ बिमेने और रुलाया प्राओ बिमेने इंसान को इज़त दी तो भी ल्ला तबारक बताला ने मेरे रबने फर्माया मुर्दे को जिन्दे से निकालना इन्सान को बाश्चाहत का देना ये माजूल करना इस्जतों का देना ये जिल्लत का देना आस्मान की बलंदियों तक पोचाना ये भी अल्ला का काम इन्सान को हुलात का देना और आस्से महरूम करना ये भी अल्ला का काम मेरा रभ कहता है मैं जिसे चाहे लड़के दे दू और जिसे चाहे लड़किया दे दू ये भी अल्ला के अब्ज़ और खुद्रत के अंदर मेरा रभ कहता है मेरे बंदे तुझे बनाया मैंने तुझे सवारा मैंने तुझे सासे में ने दी लेकिन अजीब बात है जो जरिया रभ ने बनाया तू उनका तो गदरदान है जिस रभ ने तुझे बनाया तो उसकी गदर करने वाला नहीं बना हाँ माबाब की गदर का इंकार नहीं लेकिन जिसने बनाया उसका गदरदान बनता उससे महबत करने वाला बनता उससे प्यार करने वाला बनता उसके हुक्मों को बजा लाता लेकिन नहीं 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 आज नह अल्ला के हुक्मों पर अमल किया गया 5 वक्ता नमाज अल्ला के दर्बार में आकर अदाना की गई मेरे प्यारो रभ ने बलाए बुलाया और हम उसके बुलाने पर उसके दर्बार में ना पहुचे इससे बड़ी नाकदरी क्या होगी एक दुनिया का परधान एक दुनिया का चोधरी एक दुनिया का बड़ा आदमी अगर तुम्हारे घर पे दस्तते तुम्हे बुलाए तुम दोड़े चले आओ अल्ला तुम्हे बुलाता है पाँच वक लेकिन ना मुझे तुफिक ना आपको तुफिक मस्सिदे खाली पुली है नमाजी कोई नजर नहीं आता अजीब बात तो ये है आज जब रिष्टे और नाते किये जाते हैं तो एक बाप सीना ठोक कर कहता है मेरे बच्चे में कोई कमी नहीं है शराब ये नहीं पीता जुआ ये नहीं खेलता भुटका ये नहीं खाता हाँ बच जरा इतना है कि ये नमाज नहीं पढ़ता ये तो ऐसे ही हो गया कि किसी डोक्टर को बुलाया जाए बच्चे को दिखाया जाए और डोक्टर ये कहे बच्चा तो ठीक है इसकी नाग भी वही इसकी आग भी वही इसके हाथ भी वही बस जरा जान निकल गई है मेरे प्यारो शराब का पीना छोटा जुर्म है और नमाज का छोड़ना ये बड़ा जुर्म है जिनाकारी का करना ये छोटा जुर्म है और नमाज का छोड़ना ये बड़ा जुर्म है याद रखना ये दुनिया के अंदर जितने भी गुना है सूद कितना बड़ा गुना अपनी मासे मुगाला करना और सूद लेना मासे मुगाला करना चोटा जर्म और सूद लेना बड़ा जर्म है लेकिन सूद से भी बड़ा जर्म है नमास का चोनना नोजवानों को देखो जाता अगर किसी बाप का बच्चा शरावी बन जाए इसी की ओलाद शरावी हो निगाहों में हकीर जानेंगे शरावी है उसकी ओलाद बिगडी है बेनमाजी बन गया कोई दिल में सुचता भी नहीं कि ये बिगड़ा हो तसवर भी नहीं आता ये तसवर भी नहीं करता कि इसके अंदर आएब है शराप का पीना छोटा आएब छोटा जर्म छोटा बुना और बड़ा जर्म है नमाज का छोड़ना ये उसकी नाकद्री है जिसने बनाया जब वो बुलाए तो उसके बुलाने पर जाना ये उसकी गदर्दानी है मैं ये कहना चाहूंगा आज में और आप तो गदर्दान ना बने लेकिन हाँ एक जमादी सुरुए जमीन के रूपर ऐसी आई है जिनोंने ल्ला की गदर की और पदर ही नहीं की अल्ला की और नभी की गदर का हख अदा करके दिए नभी की एक सुन्नत है बीच की मांग निकालना आप जब भी कंगी फरमाते है आधे बाल इधर और आधे इधर बीच की मांग निकालते है एक सहाबी हैं बाल जरा मोटे और घुमर वालो हैं जब कंगी निकालना चाहे तो निकले यह नहीं बड़े सक्त बाल थे मेरे पियारों पीच की मांग निकालना चाहते हैं निकलती हैं आज यह आजीब मामला हो गया हमारे नोजवानों के साथ बाल यहां से मुडवाएं यहां से मुडवाएं यहां से मुडवाएं और बीच में आजीब में च्छबڑा रखा है यह नभी की सुनत के खिलाप एक बहुत बड़ा जरुमार है आज नोजवानों की जिन्दगी के अंदर अपने कानों को छिदवाया उन में बालिया डलवाई अपने हातों में कंगन डाले अपने हातों में दागे बांदे मेरे प्यारों ये इसलामी तरीका नहीं हातों में कंगन का डालना ये कानों में बालिया डालना ये ओर्तों की जीनत है और ताज़दार मदीना इमाम अलबिया ने फर्माया ऐसे मर्दों पर अल्ला की लानत है जो ओर्तों का चाल चलन और उनकी मुशाबात इक्तियार करें एसी औरतों पर लानत है जो मर्दों का चाल चलन उनकी मुशाबहत इक्तियार करें अगर आदमी कुरान पढ़ता हो और कान छिजे हो बाली अडली हो कुरान पढ़ने का सवाब अलग है लेकि लानत और गुना बराबर अगर वो नमाज में है बेतुल्ला का तौास करता हो बाली अडली हो यहाथ में कंगन डला हो लानत का और गुना का पराबर वो शिरीक है और बराबर गुना इसका लिखा जाएगा अल्ला के वासते हाथ चोड़कर कहूँगा अगर ये आदत गंदी आपकी जिन्दगी में है कि आपके हाथों में कले या आपके हाथों में धागे या पिलाश्टी के पट्टे आपके गलों में डले हैं आपके हाथ में डले हैं या गलों में चेल पड़ी है अल्ला के वास्ती या औरतों की जीनत है अल्ला ने तुम्हें मर्द बनाया है मर्द बन कर रहो औरत बनने की कोशिश ना करो अपने आप को समालो अपनी जवानी को समालो ये बहुत बड़ा बुना है तुम्हें यार्जिकर रहा था ताज़दार-े-मदीना इमाम-ल-हम्दिया की सुन्त बीच की मांग निकालना सहाभी ने देखा मेरे बीच की मांग नहीं निकलती तो इसने लोहे की सरिया को लिया उसे ले पर आया उसे आफ पर तपाया उसे आफ पर जलाया और जलाने के बाद जब लोहे की सरिया सुर्फ हो गई और गरम हो गई आईना सामने रखा और रखने के बाद बीच टीक पर लोहे की सरिया को जलती हुई को रखा इस ख्याल से अगर मैं सर जलाऊंगा बाल जलेंगे दुबारा हुजगा पर बाल नहीं आते जहां आग छुकर चली जाए बाल जल गए उसर जल गया एक लंदे जमाने तक शिखम रहा ताँजजडर मदीना इमाम अन्दिया के दरबारे आलिया में पहुचे अपने अमामे को उतारा अपनी पगली को उतारा अपनी टोपी को उतारा इमाम अन्दिया मुहमद ररसुल्ल्ह ﷺ को अपना सर दिखाया मेरे नभी ने मालूम किया मेरे लाडले सहाबी ये सर में छोट कैसे लगी ये सर में जखम कैसे आया सहाबी कहने लगा या नभी ये लागा ये मेरे सर का जखम नहीं बलके आपकी सुन्नत को जिन्दा करने के लिए मैंने अपने सरके उबर जल्टी हुई लोहे की सरिया रखी ताके बाल और आधे इधर और पीज की मांका आक्स और आपकी सुन्नका आशर मेरे सर में नजर आए तो मेरे मबी ने फरमाया और मेरे पियारे ज़्याभी मैंने सर जालाने का हुक्म ना दिया था सहाबी कहने लगा आका वो सर किस काम का जिस सर में आपकी सुनन जिन्दा ना वो सर किस काम का आज हमने अपने आपको नभी से कितना दूर किया है अपने रफ से कितना दूर किया है ये सहाबा थे जिन्होंने गदर की गदर का हख अदा तरके दिखाया मेरे प्यारों आज मेरे और आपके दिल में ये तड़ा पैदा नहीं होती मुझे बड़ा अफसोस है इस बात पर कि आज के चंद नोजवानों ने डाड़िया रखी मूचे रखी पता ये चला वो किसी फिलिम में किसी जालिम ने ये ताड़ी और चेहरा लेकर आया तो आज का नोजवान उसी को रखने लगा अफसोस सद अफसोस इमान कितना गिर गया तुमारे नभी का उस्वा तुमारे नभी का तरीगा तुमें चीख चीख कर इस चेहरे की तरफ बुलाता है तुमें कभी तूफिक नहीं हुई और जालिमाना हद हो गई कि एक जालिम को देखकर एक फिल्म इश्टार को देखकर तुमने उसके तरीके को अपनाया और नभी के तरीके को हल्का समझा इससे बड़ा जालिम हुए जमीन पर और और होगा जिसे दुनिया वालों के तरीके तो अच्छे लगे और ताज़िदार मदीना का चेहरा और लेनो जवान बच्चे और हमारी नसल आज बेरों को देखकर ये तरीके अपनाती है और अपने नभी के तरीके को छोड़ डाला आज से पहले शादिया ने हो रही थी अब इसमें भी शादिया हो रही है क्यों? चुके हमारे दिनों में नभी की खदर जाली नहीं इन जालि कि नभी जिन्दा नहीं रहे आप परदा फर्मा गएं सची बताना आप हो या में हो कोई आकर ये कहे कि फ़ला रिष्टेदार चला गया फ़ला अजीज चला गया तो आप क्या कहेंगे अच्छा चलू मैं चलता हूँ और जाकर उसे तिलासा देता हूँ अपने सीने से निगाहों से अपने नभी के चेहरे को देखा उनके चलू को अपनी निगाहों में समया मौला आज मेरे नभी दुनिया में न रहे अभी निगाहों की जरूरत मुझे न रही अल्ला हम धब पसरी हद ताला अरा बाद हभी भी आहदा मेरे मौला मेरी पीनाई को छीन ले मेर किसके बार मैं दुनिया की किसी रंगीन चीज़ को और दुनिया के किसी जल्वे को अपनी निगाहों से देखना नहीं चाहता अंदाजा लगाना क्या कदर थी इमाम अम्दिया की और कितने गदर्धान थे ये मेरे तुमारे नभी के आँखे ले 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 अमने किसी और को एक लाग देते तो लाग देते तेरी बीनाई तुझे मिलेगी वो को हैगा मेरी सारी दुनिया ले लो लेकिन मुझे दुनिया का जल्वा दिखा दो लेकिन इस सहाफी की गदर्दारी मॉला मेरी निगाह ले मेरे नभीना रहें अम्मे इन निगाहों से किसी और को देखना हम से ज्यादा गदर तो नभी के जमाने के जानवर करके गए आपकी चार उटनिया थी अजबा शहबा जदा अस्वा कस्वा उटनी को पता चला कि आप दुनिया में नहीं तो उसने खाना चोड़ दिया उसने चारा चोड़ दिया और उसने रोना शुरू किया मेरे बाप का मेरी मा का इंतकाल हुआ। मेरी मा का इंतकाल हुआ। इंडों सालों चार स्वा की के था की बाप पयार ख़ता हैं। कि ताज़दारे मदीना गए, खाना बंद कर दिया, पानी बंद कर दिया, रोना शूर कर दिया, रोती गई, रोती गई, रोती गई, रोती गई, तारेख के सुनेरे अलफाज बताते हैं, कि इसने नभी की मुहबत में रोते रोते अपनी जान दे दी, आपका एक गधा था य गया मज्मू हो गया सामने एक कुणा नजराया उस कुए में चलान लगाई और अपनी जिनद्गी की बासि हार गया मेरे प्यारों बताओ जिस पर जानवर निचावर होते हो जिस पर जानवरों ने अपनी जानों का नजराना पेश किया हो और जिस पर जानवरों ने अपनी जिन्दगी को गुर्बान किया हो आज उम्मत ने उसे भुलाया आज मैंने और आप ने उसे भुलाया आज मैंने और आपने उसे भुला दिया, रातों की आहें, रातों की सिस्किया, ताइफ के मैदान के वो पत्थर के जालिमों को रहमाया, दुश्मनों को तरसाया, दुश्मनों को रहमाया, अगर नहीं आता, तो आज मुझे और आपको नहीं आता, अगर याद नहीं आती, तो मुझे और आ तो नहीं आती, अल्लाद के बं दों, आज बाप की आँखे आउसों नज़र आएंगे, ऑलाद रोने लगे, उसका असर दिल पे होगा, ऑलाद के चोट लगे, उसका असर दिल पे होगा, ताइफ की गलियों में, नभी ने पत्थर घाएं, तभी आँख से मेरी ने तुमारी रुक जाओ इतना न रोया करो पौंस सुच जाते हैं वर्मा जाता है लेकि नई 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 नभी रोते गए कभी उनका रोना मुझे और आपको रुलाता है कभी नई कभी नई अल्लह के वास्ते कुस्तौ नासू का ख्याल करो कुस्तौ नाहो को याद करो ताज़िदार मदीना इस दुनिया ही में नहीं कल कियामत का मेदान होगा वहाँ पर मेरे लिए आपके लिए बेकरार होंगे अल्ला आइसास देगा अल्ला फरमाईगा या मुहम्मद आ जाओ ये अइसासी मिम्बर पूल करो आजाओ शीशी ये तुमारा नुह ये तुमारा लूदी ये तुमारा मुसा इसा तुमारा इबराहीम इसाद ये तुमारा एक लाग चुबिस दार कमो बेश अम्दी आए अल्ला हरे एक नभी के लिए एक एजाजी मिम्बर जाहिर करेगा जिस पर वो नबी जल्वा अफरोद होगा तुनिया वालों को पता चलेगा ये अल्ला के बर्गुजीदा प्रगुंबर है सबसे आखिर में सबसे आला सबसे अर्फा सबसे अफजल सबसे पहतर एक नुरानी मिम्बर जाहिर होगा अब मेरा रफ फरमाएंगा आजा ये एजाजी मिम्बर आप कुबूल कर लो नबी फरमाएंगे नहीं मेरे रफ मुझे डर लगता है तो मेरा अल्ला कहेगा अच्छा तुझे डर लगता है मैंने तेरे पुरान में गस्में खाई तेरे लिए वकीरे सफाई बनके आया वन्नजम इडाहवा मा गला साहिबकुं वमा गवा वमा यंतिकु अनिलहवा तेरे रिसालत की खस्में खाई यासीन वल्कुरान लहकीम इनकल मिनलमुरसलीन तेरे जवानी की खस्म खाई तेरे बेटने का खिकर किया तेरे शिजरे को तेरे नसब नामे को कियामत तक महफूस किया किसी नभी का नसब नामा महफूस नहीं अल्ला के नभी के नसब नामे को भी कियामत तक महफूस कर दिया गया मुहम्म्द صلی اللہ علیہ وسلم बिन عبداللہ बिन अब्दिया बिनकुल। बिननाइश बिनमाखी बिनाइश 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 बिन लामिक, बिन मतुशाल, बिन इद्रीज, बिन यरिद, बिन मलहलील, बिन गिनान, बिन आनुश, और बिन शीश, बिन आदम आलेहु सलातु वस्सलाम, ये मुहम्मद से लेकर आदम तक सम्मेहफूजों मक्तूब किया गया, आजाओ, ये अईजाजी मिम्बर कबोल करो, अल्ल्व मुझे डर लगता है, कहीं इसाना हो, कि इस लूरानी आईजाजी मिम्बर पर तू मुझे बिठा दे, और ये मुझे हवाओं में लेकर उड़े, और मुझे जन्नत में लेकर चला जाए, और मेरी गुनागार उमत हिसाब और किताब में ठसीना रह जाए, मेरे एक एक उम्मती को जब जहन्म से जन्नत में नहीं डालेगा मैं तेरे इस इस इसाजी मिंबर को पुबूल नहीं करूँगा उस नभी के तरीके को छोड़ा उसके उस्वे को छोड़ा अल्ला के वास्ते या अबा सुफियान जीतकुम लिकरामति दुनिया वाला आकिरा वजई अल्ल्लता फुछारा अलामन खाल गाम्री अबुसुतियान याद रखना अल्ला ने दुनिया की तमामते पर इस्थे मेरे तरीके में छिपा कर रख़िये अपनाओए अल्ल्ला इस्थे देगा छोड़ोगे अगर मुसल्मान चाहता है उसे कामियाबी मिले इस्टे मिले तो अल्ला के वास्ते नभी के दामन को थामो अल्ला हमारी दुनिया भी सबारेगा अल्ला आफिरत भी सबारेगा मैं कहा करता हूँ इमा की दौलत को बेठे इसलाम की असमत भूल गए खेरों के फसाने याद रहे और अपनी हकीकत भूल गए अखलाप कशीशा चूर हुआ इनसाफ दिलों से दूर हुआ अल्ला का शिक्वा याद रहा और अपनी शरारत भूल गए और आन्मी के पारे पारे में अल्ला हस करते हैं बाते मेहदान अमल से दूर हुए पुर्यां की तिलावत भूल गए मीजान अमल से दूर हुए तोलत के नशे में चूर हुए इसलाम मिटाना याद रहा बातिल को मिटाना भूल गए दुनिया का घर आबाद किया उकुबा का घर बरबाद किया मुशिकिल में खुदा को याद किया आसा हुई मुशिकिल भूल गए मुख देख लिया है शीशे में परदाब न देखा सीने में दिल ने सलगाया जीने में मरने को मुसलमा भूल गए दाड़ी को तुमने साफ किया और दिल को नभी के चांग किया इसकाम से खुश होता है खुदा वो का मुसलमा भूल गए सीनों में कदूरत रखते हैं आपस में नफरत करते हैं शिकिलाया नभी ने जो प्यारो वफा वो प्यारो मुहाबत भूल गए इसलाम के गाजी बन न सके हम दिल से नमाजी बन न सके जिन सचिदों में मिलता है वो खुदा हम ऐसी नमाजी भूल गए दोलत के पुजारी बन बेटे औह दो के पुझारी बन बेटे खारून की पेर वी करने लगे आका की नसीहत भूल गए क्या किजब उजिना क्या वो खुझ उदगा हर एक हमारा फिखल बुरा इस्ट के लुटेरे बन बेटे इस्ट की हिफाजत भूल गए इमा की दोलत को बेटे इस्लाम की अजिमत भूल गए खेरों के फसाने यादी रहे और अपनी हकीकत अल्लाह मुझे भी आपको भी समझ दे अमल की तुफिक अदा फर्माए यू कहा गाज सुना भी अपनी बारगा में कुब फर्माए आमीन यारब लालम यू आखरू